सप्लाई बढ़ाने और दलहन की बुवाई के रकबे में बढ़ोतरी आने से उड़द की कीमतों में गिरावट आनी शुरू हो गई है। इसका असर होलसेल मार्केट में दिखने भी लगा है। खुद इसकी जानकारी केंद्र सरकार ने दी है। साथ ही केंद्र सरकार का मानना है कि दिल्ली और इंदौर के होलसेल मार्केट में उड़द की कीमतों में नरमी आने से खुदरा बाजार में भी इसका असर जल्द ही दिखने लगेगा। हालांकि चालू खरीफ सीजन में 5 जुलाई तक उड़द की बुआई का रकबा पाँच दशमलव तीन सात लाख हेक्टेयर तक पहुंच गया है, जबकि पिछले साल यह रकबा तीन दशमलव छह सात लाख हेक्टेयर था। खास बात यह है कि एक आधिकारिक बयान में कहा गया है कि उपभोक्ता मामलों के विभाग के लगातार प्रयासों के चलते उड़द की कीमतों में गिरावट शुरू हुई है। मिली जानकारी के मुताबिक सरकार को इस साल अच्छी बारिश की उम्मीद है, ताकि किसान अधिक से अधिक रकबे में दलहन की बुवाई करें। खासकर बारिश होने से मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु और महाराष्ट्र जैसे प्रमुख उड़द उत्पादक राज्यों में अच्छी फसल का उत्पादन होगा। वही कहा जा रहा है कि 5 जुलाई 2024 तक उड़द की बुवाई का रकबा पाँच दशमलव तीन सात लाख हेक्टेयर तक पहुंच गया है, जबकि पिछले साल इसी अवधि में यह रकबा तीन दशमलव छह सात लाख हेक्टेयर था। सरकार को उम्मीद है कि इस साल 90 दिनों की फसल से खरीफ में अच्छा उत्पादन होने की उम्मीद है। खरीफ बुवाई सीजन से पहले नेफेड और एनसीसीएफ जैसी सरकारी एजेंसियों के माध्यम से किसानों के पूर्व पंजीकरण में उल्लेखनीय तेजी आई है। ये एजेंसियां किसानों से उड़द की खरीद करेंगी। ये प्रयास किसानों को खरीफ सीजन के दौरान दलहन उत्पादन की ओर स्थानांतरित करने और भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए सरकार की रणनीति का हिस्सा है। अकेले मध्य प्रदेश में कुल आठ हजार चार सौ सत्तासी उड़द किसान पहले ही एनसीसीएफ और नेफेड के माध्यम से पंजीकरण करा चुके हैं। इस बीच महाराष्ट्र, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश जैसे अन्य प्रमुख उत्पादक राज्यों में क्रमशः दो हजार सैंतीस, एक हजार छह सौ ग्यारह और एक हजार छह सौ तिरसठ किसानों का पूर्व पंजीकरण हुआ है, जो इन पहलों में व्यापक भागीदारी का संकेत देता है। नेफेड और एनसीसीएफ द्वारा मूल्य समर्थन योजना पीएसएस के तहत ग्रीष्मकालीन उड़द की खरीद जारी है। 6 जुलाई 2024 तक इंदौर और दिल्ली के बाजारों में उड़द के थोक मूल्यों में क्रमशः तीन दशमलव एक दो प्रतिशत और एक दशमलव शून्य आठ प्रतिशत की सप्ताह दर सप्ताह गिरावट देखी गई है। सरकार ने कहा कि घरेलू कीमतों के अनुरूप आयातित उड़द की कीमतों में भी गिरावट का रुख है। Bureau report, Market Times TV.